तो फर्स्ट क्लास जिन बच्चों की है, मैं कोशिश यही करूँगा कि भाई आपके कोई टॉपिक ऐसा ना हो कि ना समझ में आया हो। बाकी जितने बच्चे ज्वाइन होते हैं तो आपके कंटेंट में फोल्डर गिवन है, वहाँ से आप पहले देख लो फर्स्ट क्लास, और बहुत मुश्किल नहीं है, बहुत सिंपल है, देख सकते हो। चैप्टर leverage ही देखना। जो बच्चे ज्वाइन हो रहे हैं, कुछ बच्चों का कंफ्यूजन है कि सर वर्किंग कैपिटल या फिर रिसीवेबल मैनेजमेंट अभी मत देखिए, मैं बता दूँगा कैसे देखना है नहीं देखना, उसके हिसाब से हो जाएगा, ठीक है। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो एक क्वेश्चन आपके बुक का है, ये सभी के बुक में मिल जाएगा। बुक का नाम मैंने बता दिया था आरपी रस्तोगी, लेकिन सेमेस्टर थ्री की बुक अभी प्रिंटिंग नहीं हुई है, प्रिंटिंग प्रेस में है अभी, ऑलरेडी वर्क इन प्रोग्रेस कह सकते हो उसको। तो जैसे ही होगा उसके लिए मैं आपको फटाफट से इंटीमेट कर दूँगा और बुक का लिंक भी दे दूँगा, जी बुक आ गई है, फटाफट से आप ले सकते हो, ठीक है ना। अभी फिलहाल बुक नहीं आई है तो अभी हम ऐसे ही काम चलाएँगे, थोड़े जितने क्वेश्चंस हैं, और आपको इसके पीडीएफ वगैरह मिल जाएँगे, जो भी है, जो भी क्लास नोट्स होते हैं वो मिल जाएँगे सभी बच्चों को। तो सर क्वेश्चन क्या कहता है, पढ़ते हैं। Calculate degree of operating leverage. Degree of operating leverage, degree का मतलब मैंने बताया था किसी चीज को चेक करने का एक तरीका होता है, और बेसिकली क्या होगा हमारा operating leverage है, जिसको शॉर्ट फॉर्म में मैंने भी बोला था डीओएल, और degree of financial leverage DFL भी निकालना है, and degree of combined leverage जिसे डीसीएल बोल दिया। The following firm and interpret result. इसके बाद आपको रिजल्ट पे भी थोड़ा सा गौर करना है। रिजल्ट पे गौर क्या करना है कि कौन से फर्म का बेटर है, तो भाई सबसे कम जिसका leverage होगा वही बेटर होगा हमारा। लेकिन कई बार ऐसा हो सकता है किसी का operating leverage कम है और किसी का फाइनेंसिंग leverage कम है, तो हमें दोनों एस्पेक्ट में इसके आंसर देने पड़ेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम अगर फॉर्मूला में लिखने की बात करूँ, क्योंकि हम यहीं पे पूरा का पूरा कर लेंगे, अगर फॉर्मूला लिखूं तो पहले सबसे पहले डीओएल का फॉर्मूला आप सभी को अच्छे से याद होना चाहिए। क्या होता है, भूल जाओ तो सबसे पहले ऊपर वाला डिवाइड करो, और वो स्टेटमेंट आपको पूरा याद होना चाहिए, तो कोई दिक्कत नहीं होगी। फॉर्मूला क्या था सर? सर फॉर्मूला था इसका कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय ईबीआईटी। इसके बाद हमारा था डी, आपका कौन सा था, डी एफ एल। फॉर्मूला क्या था सर इसका, ईबीआईटी, और एग्जाम में आप पूरा लिख सकते हो, स्टैंडर्ड फॉर्मेट है, डिवाइडेड बाय ईबीटी। इसके बाद डीसीएल के दो तरीके थे, या तो आप इन दोनों के आंसर को मल्टीप्लाई कर दो, हमने प्रूव भी किया था, या फिर सेकेंडरी आप क्या कर सकते हो, कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय ईबीटी। आपकी मर्जी, आप जैसे मर्जी निकालिए, सारे आंसर हंड्रेड परसेंट करेक्ट माने जाएँगे। मैं एक क्वेश्चन को पहले पूरा रीड कर देता हूं कि भैया क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्या जानना चाहता है। कहता है हमारे पास तीन तरीके के फर्म है, फर्म ए, फर्म बी फर्म ए, और मैंने मार्कर सेलेक्ट नहीं किया। हमारे पास तीन तरीके का फर्म है, फर्म ए है, फर्म बी है, फर्म सी है, यानी तीन अलग-अलग बिजनेस है। तो इसका मतलब अगर हम leverage निकालेंगे, तीन leverage निकालना है तो ए फर्म का भी तीनों निकालना पड़ेगा और बी फर्म का भी तीनों निकालना पड़ेगा और सी फर्म का भी तीनों। ये क्वेश्चंस एग्जाम में भी आया हुआ है और मैं बोलूँगा एज अ प्रैक्टिस के लिए ये है। कहता है आउटपुट, आउटपुट का मतलब होता है हमारा सेल्स का यूनिट। आउटपुट का मतलब होता है हमारा क्या सर? सेल्स का यूनिट होता है आउटपुट का मतलब, ठीक है ना। जैसे हमने दस हजार यूनिट बेचे हैं तो आउटपुट से उसे कंसीडर किया जाता है। तो भैया हमने साठ हजार यूनिट, पंद्रह हजार यूनिट और एक लाख यूनिट बेचा है। फिक्स कॉस्ट दे रखा है। अब ऐसा मत सोचना कि सर फर्म ए और फर्म बी में फिक्स कॉस्ट कैसे बदल गया। भाई दोनों अलग-अलग बिजनेस है, दोनों अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशन है। अगर होता ना कि दो हज़ार दस, ग्यारह, बारह या फिर आपका सेल्स बढ़ाना होता एक ही फर्म के अंदर तो फिक्स कॉस्ट एक रहता। यहाँ पे ये फर्म अलग है और ये फर्म अलग है, इसलिए दोनों में फिक्स कॉस्ट भी अलग-अलग देखने को मिल रहा है, ठीक है। अब वेरिएबल कॉस्ट पॉइंट टू कहता है तो पॉइंट टू एक यूनिट पे बीस पैसे, पॉइंट टू, यहाँ पे डेढ़ पैसा, यहाँ पे दो पैसे हैं, तो वो मैं मल्टीप्लाई करके दिखा दूँगा। इंटरेस्ट फिक्स दे रखा है सर, यहाँ डैश का मतलब क्या है? डैश का मतलब है सर यहाँ पे इंटरेस्ट है ही नहीं, जीरो इंटरेस्ट है। सेलिंग प्राइस पर यूनिट, हर यूनिट को सेल्स करने का यूनिट दे रखा है, तो हमें वही स्टेटमेंट बनाना है जो कि हमने लास्ट क्लास में सीखा था। जिन बच्चों की फर्स्ट क्लास है उनको भी ये स्टेटमेंट समझ में आ जाएगा, ऐसा नहीं कि ये स्टेटमेंट में कोई दिक्कत आने वाली है, बस आपको ध्यान से कॉन्सेंट्रेट करके फोकस करके सुनना है। तो मैं एक फॉर्मेट बनाऊँगा और ऐसा नहीं है कि ये वाला फॉर्मेट आप पहली बार करोगे, हम बहुत कभी ना कभी इसको यूज करते आए हैं, लेकिन वहाँ पे इतना हम डिटेल में नहीं देख रहे थे, लेकिन फिर भी यूज किया है। चलिए तीन फर्म का कॉलम बना लेंगे सर, एक फर्म हो गया, दो फर्म हो गया, और आप भी एग्जैक्टली सेम आंसर निकालेंगे, तीन फर्म हो गया, ठीक है ना। तीनों फर्म का यहाँ पे नाम डाल देते हैं सर, यहाँ पे फर्म ए, फर्म बी और फर्म सी पर्टिकुलर, ठीक है। फर्म ए, फर्म बी और फर्म सी। सबसे पहले क्या लिखते हैं हम? सेल्स लिखते हैं, है ना। सबसे पहले क्या लिखेंगे हम? सेल्स लिखेंगे। तो चलिए आइए लिखते हैं सेल्स। तो सर सेल्स एक का मैं बता दूँगा, बाकी का आप वैसे ही कैलकुलेशन करिएगा जैसे होता है। एक का अगर मैं बताऊँ तो सेल्स होगा क्या सर? सेल्स होगा हमारा यूनिट, यूनिट पहले वाले का कितना है? साठ हजार यूनिट, ठीक है, साठ हजार यूनिट, और एक यूनिट का रेट आपको यहाँ गिवन है सेल्स का, दैट इज पॉइंट सिक्स, तो इनटू में हम करेंगे पॉइंट सिक्स, ठीक है। तो आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, दैट इज छत्तीस हजार। पहले पॉइंट में किस सबको क्लियर है सर? दूसरे का सेल आउटपुट लिख सकते हैं, सेल्स की जगह आपको आउटपुट लिखना है, आउटपुट लिखो, लेकिन स्टैंडर्ड फॉर्मेट हम सेल्स लेके चल रहे हैं तो सेल्स ही लिखेंगे, ठीक है। चलिए छत्तीस हजार जवाब भी दे दिया बच्चों ने। अब दूसरे का कैसे निकालना है देखो, दूसरे का आउटपुट ये है यानी सेल्स और इनटू में पांच, तो पंद्रह इंटू पांच मैं डायरेक्टली सेवेंटी फाइव थाउजेंड कर रहा हूं यहाँ पे। किसी बच्चे को दिक्कत हो तो मैं बोल रहा हूं, ध्यान से सुनिएगा, आपको समझ में आएगा। यहाँ पे यूनिट दे रखा था कितना हमारा, मैं यूनिट ऊपर लिख ही देता हूँ। यहाँ पे यूनिट था सर साठ हजार और यहाँ पे यूनिट है पंद्रह हजार और यहाँ यूनिट है एक लाख। अब इन सभी को मैंने सेलिंग प्राइस से मल्टीप्लाई किया है। इसके बाद यहाँ से माइनस क्या करते हैं sir, variable cost. Variable cost भी पहले वाले का मैं करके दिखाऊंगा, बाकी सब इसी तरीके से होना है। हर किसी का पहले वाले का वेरिएबल कॉस्ट बीस पैसा है तो जीरो पॉइंट टू हो जाएगा हमारा, तो ये आ जाएगा हमारा बारह हजार, ठीक है। वेरिएबल कॉस्ट बारह हजार। सर बी का कैसे निकालोगे, बी का वेरिएबल कॉस्ट डेढ़ रुपए है तो पंद्रह हजार इंटू में डेढ़ हो जाएगा, तो पंद्रह इंटू पंद्रह कितने होते हैं, दो सौ पच्चीस, बाईस हजार पांच सौ। और अगले का दो पैसा है तो एक लाख, अरे इसका तो ये लिखा ही नहीं हमने, इसका दस पैसा है दस हजार और दो पैसा है तो दो हजार, ठीक है। तीनों का मैंने लिख दिया। इसके बाद हमें क्या करना है सर, इसमें से माइनस कर देना है और एक न्यू रिजल्ट हमें जनरेट होके मिलता है। सिंपल है, बिल्कुल सिंपल। और जो इसके बाद माइनस करके आता है ना, हम थोड़ा सा स्टैंडर्ड नाम यूज कर रहे हैं, दैट इज कंट्रीब्यूशन। कंट्रीब्यूशन एक बढ़िया सा नाम यूज कर लिया, कंट्रीब्यूशन। मैं आगे से सी ओ एन टी डॉट भी लगा दूंगा, वो चलेगा, ठीक है ना। क्या लिख लिया, कंट्रीब्यूशन। तो माइनस करना है तो छत्तीस माइनस करेंगे तो क्या आएगा सर, चौबीस हजार। माइनस करेंगे तो क्या आएगा आप बता दीजिए, ये वाला मैं कर देता हूं। जितने बच्चे ऑफलाइन में सभी कैलकुलेटर से करिएगा, जो नहीं लाए ये कैलकुलेटर लिखिए। आप सभी का है कहाँ कैलकुलेटर? फिफ्टी टू फाइव हंड्रेड। एफ सी दस हजार बच्चों ने निकाल के बता भी दिया, बावन पाँच सौ, बावन पाँच सौ, बावन पाँच सौ।
चलिए चलिए चलिए, बिल्कुल सही। कुछ बच्चों ने तो आंसर भी निकाल दिया, अक्षय ने आंसर भी निकाल दिया। कोई बात नहीं, हम देखो धीरे धीरे करेंगे। अब इसमें से क्या माइनस करोगे सर आप? सर इसमें से पता है क्या माइनस करने वाले हैं हम? सर इसमें से माइनस करेंगे हम इंटरेस्ट, नहीं फिक्स कॉस्ट, पहले फिक्स कॉस्ट आएगा भाई, पहले फिक्स कॉस्ट, फिक्स कॉस्ट, इसके बाद ना हम फिक्स कॉस्ट माइनस करते हैं। इसको मैं वीसी मतलब वेरिएबल कॉस्ट है, फिक्स कॉस्ट को मैं कहूँगा आगे से एफसी भी बोल दूँगा मैं। अब फिक्स कॉस्ट पहले वाले केस का है सात हजार, दूसरे वाले केस का है चौदह हजार और तीसरे वाले केस का है मात्र पंद्रह सौ। जब इसमें से माइनस कर दिया जाएगा तो माइनस करने के बाद सर क्या रिजल्ट आएगा हमारा? हमारा रिजल्ट आने वाला है E B I T, E B I T. Sir minus करेंगे सात हजार तो कितने बचेंगे? सत्रह, सेवनटीन थाउजेंड, और यहाँ चौदह हजार माइनस कर दो अड़तीस हजार पाँच सौ, और दूसरी साइड माइनस करो कितने? छह हजार पाँच सौ रुपए, ठीक है। अब इसमें से हमें क्या माइनस कर देना है सर? इसमें से माइनस कर देना है हमें माइनस इंटरेस्ट। सर इंटरेस्ट कैसे निकालोगे? हर किसी का इंटरेस्ट दे रखा है, पहले वाले का चार हजार, दूसरे वाले का आठ हजार और तीसरे वाले का सर है ही नहीं, तीसरे वाले का सर है ही नहीं, ठीक है सर। अब जो निकल के आएगा वो क्या निकल के आएगा हमारा ई बी टी, और हमारा leverage के लिए इतना ही काम होता है। तो ये आ जाएगा हमारा तेरह हजार और ये आ जाएगा तीस हजार पांच सौ और ये आ जाएगा पैंसठ सौ। जो बच्चे नए हैं, फ्रेशर हैं जो बच्चे, उनको भी दिक्कत नहीं आएगा। सिंपल देखो, सबसे पहले होता है सेल्स, सेल्स में से माइनस क्या करते हैं? वेरिएबल कॉस्ट। तो एक नया नाम जनरेट करते हैं हम, जो कि मैंने पिंक वर्ड से लिखा हुआ है, न्यू नाम जनरेट किया है, दैट इज कंट्रीब्यूशन। कंट्रीब्यूशन के बाद क्या माइनस करते हैं हम? फिक्स कॉस्ट। तो एक न्यू नाम जनरेट हो जाता है, दैट इज क्या होता है? ई बी आई टी। इसका फुल फॉर्म क्या है sir? Earning before interest and tax. इसको profit before interest and tax भी बोला जाता है। इसके बाद हम इंटरेस्ट माइनस करते हैं तो एक न्यू नेम जनरेट हो जाता है, दैट इज क्या है हमारा? ई बी टी, इसे अर्निंग बिफोर टैक्स बोलते हैं। अब तीनों leverages पूछे हुए हैं, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ डी ओ एल, ठीक है, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ डी ओ एल, और फॉर्मूला आपके सामने यहाँ लिखा हुआ है, तो मैं फॉर्मूला लिखूँगा नहीं, आप इसको ऐसे भी कर सकते हैं, एग्जामिनर को एक जगह फॉर्मूला लिख दीजिए, एग्जामिनर समझ जाएगा। और इसको नाम ए दे दिया, इसको नाम बी दे दिया, इसको नाम सी दे दिया, हमने अपना एक नाम दे दिया, ठीक है। तो डी ओ एल क्या होगा हमारा? ए अपॉन में बी।
ठीक है, यानी कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय ईबीआईटी। और डीसीएल क्या होगा? डीसीएल नहीं, डीएफएल क्या होगा सर? डीएफएल होगा बी अपॉन में सी। और सर डीसीएल क्या होगा? डीसीएल इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन कर लीजिए, या फिर आप कैसे निकाल सकते हैं सर, या फिर कैसे निकालेंगे, ए अपॉन में सी, ऐसे लिख दीजिए फॉर्मूला, क्योंकि आपके रजिस्टर में स्पेस है तो पूरा पूरा लिखिए, नहीं तो आप ऐसे लिख सकते हैं। ठीक है, समझ में आया। दूसरा एक और तरीका सर, और कोई तरीका नहीं है बिल्कुल, यहाँ पे आप कैलकुलेशन करके हर किसी का फर्म ए का तीनों निकाल दीजिए, फिर फर्म टू का तीनों निकालिए, फिर फर्म थ्री का, वो थोड़ा सा लंबा प्रोसेस हो जाएगा। तो पहले का आंसर बताइए क्या आता है, मैं यहाँ करके दिखा देता हूँ। पहले का आ जाएगा चौदह चौबीस हजार, मैं एक कॉलम का निकालूँगा, बाकी ऐसे ही करना है। चौबीस हजार डिवाइडेड बाई सत्रह हजार, क्या आ गया वन पॉइंट फोर वन। दूसरे का क्या होगा सर, तो पहले डिवाइड सत्रह हजार डिवाइडेड बाय डिवाइडेड बाय तेरह हजार, वन पॉइंट थ्री जीरो। तीसरे का सर क्या आएगा, डिवाइड करेंगे तो तेरह हजार वन पॉइंट एट थ्री, इसको मल्टीप्लाई कर दो, या फिर आप लिख सकते हो चौबीस हजार डिवाइडेड बाय तेरह हजार, क्या आ गया वन पॉइंट एट थ्री, समझे। चलिए अगले वाले कॉलम का बता दीजिए, वन पॉइंट थ्री सिक्स थ्री, दो डिजिट तक ले लें, तीन जाने की आवश्यकता नहीं है। अगला वन पॉइंट टू सिक्स, अगला वन पॉइंट, मल्टीप्लाई कर दो आप सीधा वन पॉइंट सेवन वन, ठीक है। अब थर्ड वाले पोर्शन का निकाल लेते हैं, क्या आएगा बताओ, वन पॉइंट टू थ्री बच्चों ने बताया। कैलकुलेशन आप भी करके चेक करिएगा, जितने बच्चे लाइव में हैं सभी बच्चे चेक करिएगा। आ, नेहा, नीशू, जिसका भी जवाब आ रहा है अभी देख लेते हैं सभी का। अगला क्या है, वन। अब देखिए मजे की बात सर, इसके अंदर बीच में तो कुछ है ही नहीं, तो वन का मतलब क्या होगा कि भैया अगर मैंने बोला degree of operating leverage one आ रहा है तो मतलब फिक्स कॉस्ट नहीं है, क्योंकि अगर मैं ये फिक्स कॉस्ट मान लो, सपोज करो ये फिक्स कॉस्ट मैं यहाँ से हटा दूँ तो फिर हमारा यहाँ पे क्या आएगा, ये भी नहीं आएगा, ये भी हट जाएगा, और ये हट जाएगा तो क्या आएगा, तो आप देखो अगर फिक्स कॉस्ट इसमें ना होता तो कितना आता operating leverage, आप क्या करते, इसको डिवाइड इससे करते तो वन ही आता, समझ में आया? और ऐसे ही इंटरेस्ट नहीं है तो क्या आया, वन ही आया। इसका मतलब सर अगर जो भी कंपोनेंट्स मिसिंग होते हैं उसके केस के अंदर उसका वन आता है, तो वन तक हमारे लिए कोई दिक्कत नहीं है। वन का मतलब भैया कोई फर्क नहीं पड़ता, वन तो हमारा बेसिक है ही है, लेकिन दिक्कत तब आता है जब वन के आगे बढ़ता है हमारा। तो ये मल्टीप्लाई करोगे तो ये आ जाएगा वन पॉइंट। अब बोला गया है इसके अंदर इंटरप्रेट करना है आपको, इंटरप्रिटेशन देना है, क्या देना है, रिजल्ट पे। तो सब तीनों के अपने अपने रिजल्ट है। अगर देखा जाए, मैं लिखूँगा नहीं, मैं समझाता जाऊँगा, आपके पास किताब है तो वहाँ पे कंक्लूजन बस एक रीडेबल है। इससे बेटर ये है फर्म ए और बी सी तीनों, तीनों में कंपेयर करके बताना है, तो मैं बोलूँगा तीनों में से सबसे बढ़िया परफॉर्मेंस फर्म सी का चल रहा है क्योंकि इसका सबसे कम operating leverage है, ठीक है। इसके बाद फाइनेंसिंग में भी सबसे बेस्ट है ये क्योंकि इसका कम है, यहाँ पे इंटरेस्ट का कोई चक्कर ही नहीं है। इसके बाद कंबाइंड में भी ये बेस्ट है, ठीक है। तो ये कंक्लूजन देना है कि हमारा जो operating leverage, फाइनेंसिंग leverage जो भी है, इन सभी में से बेस्ट कौन सा है, बस आपको ये बताना था। तो ये सवाल नंबर था हमारा फर्स्ट आपकी किताब का, ये हमने डन कर लिया। किसी को कोई दिक्कत है तो फटाफट कमेंट में बता दीजिए, नोटिंग का मैं प्रॉपर टाइम दे दूँगा। 1.3111 सभी का अंकित का सभी का जवाब आ गया है। हैंड रेज का अभी एक, एक दिन और रुकना होगा हैंड रेज के लिए, क्योंकि इसके अंदर एक और पॉइंट्स देखेंगे, ठीक है। सभी को क्लियर, आगे बढ़ जाएँ, एक और क्वेश्चन ले। हो गया नोट। नोट कैसे देना है आपको, नोट नॉर्मली आप कंक्लूजन इंटरप्रिटेशन का है, मैं दिखा दूँगा अभी क्लास के बाद, इसका मैं दिखा दूँगा नोट कैसे देना है। और उस तरीके से नॉर्मल अपने लेमैन लैंग्वेज में लिख सकते हो कि आप गिवन, गिवन जो एग्जाम्पल था इसमें से best as per operating leverage C firm माना जाएगा, एंड ऑल्सो फाइनेंसिंग leverage के हिसाब से भी सी है, एंड अगर दोनों बेस्ट है तो कंबाइन तो ऑब्वियस बात है कि वो बेस्ट रहेगा ही रहेगा तीनों फर्म के कंपैरेटिवली, बस इतना लिखना है। चलिए सर।